नमस्कार आप देख रहे हैं वी टाइम नियूस बढ़ते हैं चारखन की खबरों की ओर बलिदान को याद किया गया मौके पर पुरम मुख्या मुकिश उराव ने कहा कि संथाल हूल की आजादी की पहली लड़ाई थी आजादी की लड़ाई में अंग्रेजों के छक्के छुडाने वाले आदिवासियों के संघष गाता और उनके बलिदान को याद करने कई हखास सिंदू कानू चान भैरो फुलो जानो बिरसा मुंडा आदि शहीदों को याद करते हुए अंग्रेजी हुकूमत के खलाफ विद्रों के परतिक के तौर पर हूल दिवस मनाया जाता है उन्होंने कहा उनके बलिदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता है क्योंकि हूल करांती दिवस भारती इतिहास में पहली स्वाधिनता संग्राम की पहली लड़ाई थी वैसे तो सन 1857 को मानी जाती है किन्तू इसके पहले ही संथाल परगना में संथाल हूल और संथाल विद्रों के द्वारा यहां के आदिवासियों ने अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिये मौके पर आदिवासी समाज के अगवाश्यनी उराव ने कहा कि 1857 के विद्रों को अंग्रेजों के खिलाब पहला विद्रों बताया जाता है लेकिन इससे पहले 30 जुन 1855 को सिंधु कान्हों के नित्रितों में साहिब गन जीले के भोगना डी गाउं से 400 गाउं के 1000 आदिव आदि ने भी अपने विचारों को रखा जे भी समाज कर रखवर है ओमने पढ़ा ब्यवस्था कर दुवारा सोशासन ब्यवस्था के चलात रहे और 30 जुन के 1855 में 400 गाउं के निवता दे के पढ़ा ब्यवस्था में जे कोटवार दुवारा जे साल कर डोड़ा सखवा पेरकर डाली कर जे टहनी के दे के पूरा चाइर सो गाउं में निवता दे रहें और हजारों कर संख्या में उपर्थित होए के कानू के सिदू के राजा और कानू के मंत्री और चांद भायरों मन के सेना पती बनाए रहें और उस तरह से अंग्रेज हुकुमर जे कि यहां पर अंग्रेज मनें सोसं करेक ले आये हैं उपर भीवुत में ती 1855 के 30 जून के ही पूरा 400 गाउं कर बीच में सिदू के राजा कर रूप में बना लाएं और क्रांतिकारी उसी दिन से भीकुल खुक लाएं और संथाल में एक क्रांति कर लाएं और अंग्रेज मनें लड़ेक कर काम कर लाएं और आई इतिहास कर पन् में पूर्वज मने जत्रा लगाय कर जे मकसद रैख रहें वो जत्रा कर मकसद आज हमल समाज नहीं जाने ला वो बात के फुल दिवस के उपलक्ष में सबत लेकर जोरत है जाने कर जोरत है कि बड़े बड़े देश के अंदर दंगा फसाद तरह तरह कर समस्या अंग्रेजी गुलाम से बचेक लगें फुल दिवस करांती कारी कर लाएं सहीद हो लाएं उक्रेज उपलक्ष में हों दिवस मनाल जाते